हलो गाईज, विलकम टो अभी शेख जह क्लासेज, क्या हाल चाल है दोस्तो, आज इस पटिकुलर वीडियो में आप सबको बताऊंगा ENVS का मांक्ष डिस्ट्रिबूशन, जी हाँ, BA, BSC, BCOM, सबके लिए कंपल सरी है ENVS, समिस्टर 1 में जैसा था, बिलकुल समिस्टर 2 में भ मांक्ष का आज सकता है, सब चीज बताय जाएगा एकदम डिटेल्स में, जरा सुल लो, ये वीडियो तुमारे लिए इंपोर्टेंट है, ENVS का मांक्ष डिस्ट्रिबूशन, जहाँ पे आप 40 प्लस स्कोर कर सकती हो, ठीक है, अपना स्ट्राटीजी बनाना अभी से स्टार कर दो, because English और ENVS जो है, ये बहुत easy subject है, यहाँ पे 40 प्लस अगर आप नहीं लाते हो, तो गरबर हो जाता है, ठीक है, 40 प्लस क्या 50 आउट और 50 आना चाहिए, ENVS और English आपके लिए संजीवनी बूटी है दोस्तों, बाकी subjects को आप ध्यान दो, लेकिन in-sub subjects पर भी ध्यान द because easily आपको marks मिल जाएंगे इन सब subjects में, ठीक है, अगर बात करें दोस्तों marks distribution का, ENVS का marks distribution आप एक बार देख लो, एक marks के 10 questions आएंगे, यानि 1 marks के 10 mcq आएंगे, तो कितना हो गया 10, okay, 2 marks के 10 saq आएंगे, short answer question, कितना हो गया 20, और 5 marks के दोस्तों, 4 laq आएंगे, ENVS का marks pattern यही है, 1 marks का 10 mcq आएगा, 2 marks का 10 saq आएगा, और 5 marks का 4 laq आएगा, यानि कि यह हो गया 20, और पुरा का पुरा टोटल आपका paper रहेगा, 50 marks का, इस बार भी total paper आपका कितना रहेगा, 50 marks का, दोस्तों, 50 marks का, clear है, okay sir, अब देखिए, अब chapter wise discussion करते हैं, आईए, अब बात करते हैं, chapter wise, सबसे पहले unit number 1 का नाम है, दोस्तों, environmental education, ये chapter थोड़ा सा unimportant chapter है, ये chapter में से 5 से 10 marks आप expect कर सकते हो, दोस्तों, ये chapter में से long question आप accept नहीं कर सकते हो, दोस्तों, ठीक है, 5 से 10 marks आप expect कर सकते हो, clear है, environmental education, next वाला unit है, rules and regulations of environment, very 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 important chapter, जहाँ पे आप लोगको बहुत ज़्या देना है, दोस्तों, इस पे long answer question तो पक्का से पक्का आएंगे, पाच marks का यहाँ पे आपको एक question तो दिखेगा ही दिखेगा, दो marks के दो question दिख सकते हैं, और एक marks के, एक question दिख सकते हैं, यानि 10 से 15 marks आप देख सकते हो, इस chapter से, 10 से 15 marks expected है, 15 marks तक आप सकता है, ये chapter, rules and regulations, very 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 important chapter है, 15 marks तक आप सकता है, याद रखना, clear है, बात करें next, human communities and the environment, ये ज्यादा important नहीं है, 10 marks का आएगा, 10 marks का ये chapter आप सकता है दोस्तो, human communities and the environment, human communities and the environment, ठीक है, तो ये chapter भी बड़ा ध्यान से आप लोग को परना है, and fourth, unit number fourth, very very important chapter, जहां से आप 5 marks का, 2 marks का, 1 marks का, सभी type के question दिखोगे, disaster awareness, बहुत ही important chapter है, इस बार के लिए तो बहुत ज़रा important chapter, COVID-19 वाला, यहां पर topics जो है, वो COVID-19 के related, बन्दब की topics है पुरा, ठीक है, तो disaster awareness, आप लोग के लिए बहुत important हो जाता है, ज़रा ध्यान से पढ़िएगा, very important chapter है, ठीक है, और unit number 5 में आते हैं, दोस् और यह 10 marks तक का आएगा, clear है, यह chapter unit number 5, 10 marks तक का आएगा, दोस्तों, अगर मैं बात करूँ कि अगर आपको ENVS और English का course लेना है हमसे, सिर्फ और सिर्फ ENVS और English का course लेना है, तो 2.99 आप हमें pay कर दिजे, और हम आपको ENVS और English, पूड़ा कपूडा 6 मेना, अराम से आप ह वित ENVS और English, तो आप लोग को 9.91 रुपीस लगेगा, और पूड़ा कपूडा सेमिस्टर हम आपको बहुत बढ़िया quality education पराएंगे, इतना सस्ता नहीं होता है यार, अब देखो, अगर आप लोग को enroll करना है, तो कैसे कर सकते हो, 62911-37153 पे, 62911-37153 पे वाटसप कीज देजिए और आराम से lecture देखिए यार, enjoy करो मस्त, बहुत मस्त response आ रहे हैं, अभी तक 900 प्लस members जॉइन हो चुके हैं, 900 प्लस members जॉइन हो चुके हैं, हम लोग 1000 टच करने वाले हैं, सोचो, कितना quality education प्रवाइड कर रहा हूँगा, ठीक है, ओके, मिलते हैं, next video तक बाई, ऐस हैं पर्टल ये, अजिए